वेल तो hey guys welcome to the my channel my name is Pankaj. तो वेल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Extreme Rules 2021 के बारे में, जो कि हमें Extreme Rules जल्दी ही देखने को मिलने वाला है। सो वेल इसके बारे में हम लोग अर्ली Match Card के प्रेडिक्शन करेंगे। सो वीडियो पूरी जरूर देखना। सो now let's start करते हैं वीडियो को। वेल तो first of all first match की तरफ चलते हैं, जो कि मैंने प्रेडिक्ट किया है, एंड ये है रॉ टैग टीम चैंपियनशिप के लिए, जो कि फिलहाल तो रॉ टैग टीम चैंपियन जो है वो आर के ब्रो है, Matt Riddle and Randy Orton. तो वेल इनका मैच हमें देखने को मिल सकता है, जो कि जिंदर महल एंड सैंकी के साथ में, मे बी ये इनके लिए बेटर अपोनेंट हो सकते हैं, and AJ Styles and Omos भी हो सकते हैं मेरे हिसाब से तो। वेल लेकिन मैं यहाँ पे उनके लिए कुछ फ्रेश अपोनेंट चुनूंगा। तो वेल आर के ब्रो के लिए, जो कि Randy Orton and Matt Riddle के लिए जिंदर महल एंड शैंकी, जो कि बहुत ही अच्छे खासे राइवल रहेंगे, एंड अच्छा खासा मैच हमें इनके साथ देखने को मिल सकता है अगर उनको अच्छा खासा पुश मिलेगा तो। सो वेल देखते हैं, अगर ऐसा कुछ होता है तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी रहेगा देखना। वेल तो सेकंड मैंने मैच प्रिडिक्ट किया है, जो कि Drew McIntyre versus Damian Priest के बीच में। जैसा कि तुम लोग को पता है कि आज के रॉ में हमें बैक स्टेज जो कि दोनों बंदे देखने को मिले थे, एंड मे भी हो सकता है कि हमें आगे चल के हमें इनके बीच में कुछ देखने को मिले, जहां पे ड्रू मैकिंटायर वर्सेस जो कि डेमियन प्रीस्ट एक अच्छा खासा मैच हमें देखने को मिल सकता है अगर हमें Extreme Rules के अंदर देखने को मिला तो। सो वेल अगर ये मैच होता है जो कि यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप के लिए, सो मे बी हमें ये एक बेटर मैच, एक अच्छा खासा मैच हमें दे सकते हैं दोनों बंदे। सो देखते हैं अगर ऐसा कुछ थिंग देखने को मिलेगा, अगर ये मैच देखने को मिलेगा तो ओवरऑल देखना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी रहेगा। Damian Priest versus Drew McIntyre, भाई इमेजिन खतरनाक दोनों बंदे मैच परफॉर्म कर सकते हैं। Well so next one match की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन मैच जो कि हमें आज के मंडे नाइट रॉ में क्या देखने को मिला कि the Miz and John Morrison, जो कि the Miz ने टर्न कर लिया जॉन मॉरिसन के ऊपर, एंड जॉन मॉरिसन को बहुत ही अच्छा खासा अटैक भी कर दिया। एंड इसके बाद से तो भाई अब इनकी राइवलरी मुझे लगता है कि शुरू हो चुकी है। And the Miz and John Morrison का हमें हो सकता है कि Extreme Rules के अंदर एक अच्छा खासा मैच देखने को मिले, जो कि एक Extreme Rules मैच देखने को मिले। वेल अगर Extreme Rules pay per view का नाम रखा है तो उसके लिए उसके मैचेस भी हमें देखने को मिलने चाहिए। सो मे बी अगर हमें Extreme Rules मैच देखने को मिलता है अगर Extreme Rules pay per view के अंदर, सो I think बहुत ज़्यादा बेटर होगा। एंड ये the Miz and John Morrison के मैच में बहुत ज़्यादा बेटर मतलब स्टिपुलेशन बैठेगा कि दोनों बंदे एक दूसरे को बहुत ही अच्छे खासे तरीके से पीट दें। वेल ऐसे थिंग हमें देखने को मिल सकता है, अगर ऐसा होता तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। Well so next one match की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन मैच जो कि स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए मैंने ये प्रिडिक्ट किया है। तो वेल यहाँ पे हमें देखो बैकी लिंच फिलहाल तो स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियन देखने को मिल रही हैं। तो वेल इनके अपोनेंट हमें देखने को मिल सकती हैं बियांका ब्लेयर। तो वेल जैसा कि तुम्हें पता है कि समर स्लैम में पूरा स्क्वॉश कर दिया था बैकी लिंच ने, तो यार यहाँ पे हमें हो सकता है कि ऐसा कुछ थिंग देखने को मिले जहाँ पे बियांका ब्लेयर एक बार फिर से रीमैच मांगे, जो कि हमें Extreme Rules के लिए कंफर्म होते हुए दिखाई दे जाए। And Bianca Belair versus Becky Lynch एक अच्छा खासा मैच हमें देखने को मिले जो कि Extreme Rules के अंदर। तो जो फैंस हमें जो बू करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें करते हुए दिखाई दे रहे हैं, सो मे बी हमें उस मैच के बाद कुछ अच्छा खासा चीयर करना शुरू करें। सो वेल अगर ऐसा कुछ थिंग देखने को मिलता है तो I think overall देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। And Bianca Belair versus Becky Lynch एक बेटर मैच भी हो सकता है। सो देखते हैं उसमें हमें क्या थिंग देखने को मिलता है, ऐसा कुछ देख, देखने को मिलता है या फिर नहीं, या फिर बियांका ब्लेयर के लिए मतलब उनके लिए जो टाइटल पिक्चर से उनको बाहर कर दिया जाता है, या फिर बैकी लिंच के लिए कोई नया अपोनेंट देखने को मिलता है।
जो कि ओवरऑल देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। एंड मे भी हो सकता है इसमें सासा बैंक्स भी रिटर्न कर जाएँ। सो देखते हैं वो ओवरऑल हमें क्या थिंग्स देखने को मिलता है या फिर नहीं। Well so next one match की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन मैच जो कि हमें देखने को मिल सकता है। वेल यहाँ पे मैं फिन बैलर को भी रख सकता था, तो वेल यहाँ पे मैं फिलहाल तो मैं रखता हूँ क्योंकि फिन बैलर अभी देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो वेल ये मैच है जो कि Shinsuke Nakamura versus Sami Zayn के बीच में। तो वेल सैमी ज़ेन की बातें बहुत निकल के आ रही हैं, सो मे भी हो सकता है कि सैमी ज़ेन को कुछ टीवी टाइम देने के लिए एंड कुछ अच्छा खासा मैच उनको दे दिया जाए। वेल हो सकता है कि हमें शिंस्के नाकामुरा के साथ जो कि इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए शिंस्के नाकामुरा वर्सेस सैमी ज़ेन का एक मैच देखने को मिल सकता है Extreme Rules के अंदर, जो कि I think overall बहुत ही अच्छा खासा मैच हमें इन दोनों के बीच में देखने को मिल सकता है। वेल अगर ये थिंग हमें देखने को मिलेगा तो ओवरऑल बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा ये मैच देखना। So well next one match की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन मैच जो कि मैं भाई बहुत ही अच्छे खासे तरीके से मैंने इसको भी प्रिडिक्ट किया है एंड ये मैच है जो कि डब्ल्यू चैंपियनशिप के लिए एंड ये है शेमस वर्सेस जो कि बॉबी लैशली के बीच में। तो well Sheamus versus Bobby Lashley. तो वेल जैसा कि आज मंडे नाइट रॉ में हमने देखा था कि भाई मतलब शेमस बहुत ही अच्छा खासा गुस्सा हुए थे जो कि बॉबी लैशली के ऊपर एंड मे बी फिलहाल तो अभी हमें गोल्डबर्ग देखने को नहीं मिल रहे हैं एंड गोल्डबर्ग मुझे लगता है कि कुछ दिनों के लिए इंजर्ड भी रहेंगे। सो वेल यहाँ पे हमें ये देखने को मिल सकता है कि शेमस वर्सेस जो कि बॉबी लैशली का मैच हमें Extreme Rules के लिए प्लान हो। वेल इसके बाद फिर हमें गोल्डबर्ग वर्सेस बॉबी लैशली जो कि सऊदी अरेबिया के इवेंट में देखने को मिले। सो वेल यहाँ पे ये हमें थिंग देखने को मिल सकता है जहाँ पे बॉबी लैशली वर्सेस शेमस एक अच्छा खासा मैच दोनों बंदे दे सकते हैं एंड शेमस को एक बार टाइटल अपॉर्चुनिटी भी मिल जाएगी एंड क्या पता वो इसमें जितने में सक्सेसफुल भी रह जाए एंड शेमस बन जाए न्यू डब्ल्यू चैंपियन। अगर ऐसा कुछ थिंग होता है, अगर हमें शेमस वर्सेस बॉबी लैशली देखने को मिलेगा तो ओवरऑल बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना है इनके बीच में मैच एंड यहाँ पे शेमस में भी फेस सुपरस्टार भी बन जाएंगे। सो देखते हैं ओवरऑल हमें क्या ऐसा कुछ थिंग देखने को मिलेगा भी या फिर नहीं, जो कि फिलहाल तो मैंने प्रेडिक्ट कर रखा है, तो देखते हैं। Well so next one match की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन मैच जो कि हमें हिंट देखने को मिल चुका है, ये मैच हमें Extreme Rules के अंदर देखने को मिलेगा एंड ये मैच है शार्लेट फ्लेयर वर्सेस जो कि अलेक्सा ब्लिस के बीच में। वेल ये हमें रॉ वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए मैच देखने को मिलेगा एंड जैसा कि आज हमने देखा कि शार्लेट फ्लेयर हमें देखने को मिल रही थी, मतलब अपना चैंपियनशिप की बात बखान कर रही थी, बातें कर रही थी एंड इसके बाद तो हमें देखने को क्या मिलता है कि भाई हमें अलेक्सा ब्लिस देखने को मिलती हैं एंड उसके बाद से तो भाई मतलब हमें एक दो तीन वर्ड बोल के चली जाती हैं। सो मे भी हो सकता है कि हमें आगे चल के इनके बीच में एक अच्छी खासी राइवलरी देखने को मिले एंड जहाँ पे हमें Extreme Rules में इनका मैच कंफर्म होते हुए दिखाई दे जाए, जहाँ पे Charlotte Flair versus Alexa Bliss एक अच्छा खासा मैच हमें देखने को मिलेगा। वेल ये कैरेक्टर थोड़ा अगर ड्रॉप हो जाए तो मे बी और भी अच्छा हो सकता है the goddess वाले कैरेक्टर के साथ, क्योंकि अलेक्सा ब्लिस जो कि गॉडेस वाले कैरेक्टर के साथ ये मैच बहुत ही बेटर दे सकते हैं शार्लेट फ्लेयर के साथ। वेल मे बी अगर ऐसा कुछ होता है तो इसमें देखते हैं भाई क्या पता मुझे भूतिया वूतिया थिंग्स देखने को मिले। अगर ऐसा कुछ होगा तो देखते हैं ओवरऑल मतलब कैसा मैच हमें देखने को मिलता है। एंड शार्लेट फ्लेयर है इनके सामने तो भाई बड़ी मुश्किल तो होगी ही। वेल सो देखते हैं क्या हमें ऐसे थिंग देखने को मिलता है, ये मैच देखने को मिलता है या फिर नहीं। Well so next one match की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन मैच को जो मैंने प्रेडिक्ट किया है एंड ये मैच है जो कि समर स्लैम का एक तरह से रीमैच कह सकते हैं एंड ये match Edge versus Seth Rollins का है एंड मैंने यहाँ पे एक स्टिपुलेशन टाइप रख दिया है and Edge versus Seth Rollins में भी हमें या मे बी यहाँ पे हमें thirty minute Iron Man match देखने को मिले जो कि एज वर्सेस सेथ रॉलिंस के बीच में। एंड I think जैसा हमने देख रखा है समर स्लैम के अंदर एक अच्छा खासा मैच हमें इन दोनों बंदों ने दिया था एंड बहुत ही ज़्यादा बेटर मैच हमें देखने को मिला था, मैच ऑफ the night भी हम उसे कह सकते हैं। एंड सो यहाँ पे हो सकता है कि हमें thirty minute iron man match हमें देखने को मिले, क्योंकि भाई इन दोनों की राइवलरी तो इतनी जल्दी फिनिश तो होने वाली नहीं मुझे लग रहा है जिस हिसाब से। सो मे बी हमें देखने को मिल सकता है कि सेथ रॉलिंस एक बार फिर से एज को चैलेंज करें एंड इस बार कोई स्टिपुलेशन हमें देखने को मिले, क्योंकि ये सिंगल्स मैच था तो यहाँ पे स्टिपुलेशन देखने को मिले thirty minute iron man match का, जो कि ओवरऑल बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना। एंड Extreme Rules में हमें ऐसे कुछ मैचेस देखने को भी मिले हैं, सो हो सकता है ये मैच हमें देखने को मिले। Well so next one match की बात करें तो well next one match may be ये हो भी सकता है एंड नहीं भी हो सकता है। सो वेल ये मैच हमें देखने को मिल सकता है Roman Reigns versus Brock Lesnar के बीच में। तो वेल जैसा कि तुम लोग को बता दूं कि Roman Reigns versus Brock Lesnar may be हमें Extreme Rules में देखने को मिल सकता है एंड इसके चांसेस कम कम भी है, मैं कह सकता हूँ फिफ्टी फिफ्टी है। एंड मे भी हो सकता है हमें ये क्राउन ज्वेल में देखने को मिले, क्योंकि सऊदी अरेबिया का इवेंट आ रहा है तो बड़े बड़े जो मैचेस हैं हमें वो क्राउन ज्वेल में देखने को मिलते हैं। फिर भी मैं इसको मतलब प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि हमें हो सकता है कि ये मैच यहाँ पे देखने को मिले, मे भी इसमें कोई और बंदा भी देखने को मिल सकता है। वेल देखते हैं ओवरऑल क्या हमें ये थिंग देखने को मिलेगा या फिर नहीं देखने को मिलेगा। एंड इसमें हो सकता है कि हमें Roman Reigns versus Brock Lesnar एक अच्छा खासा मैच हमें Extreme Rules के अंदर देखने को मिल जाए। अगर ये मैच इसके अंदर देखने को मिल गया इस पेपर व्यू के अंदर तो I think इसमें कुछ ना कुछ हमें थिंग देखने को मिल सकता है। एंड मे बी यहाँ पे जॉन सीना का भी मतलब इन्वॉल्वमेंट देखने को मिल सकता है। वेल ओवरऑल देखना इंटरेस्टिंग रहेगा इसमें वैसे हमें क्या क्या थिंग्स देखने को मिलता है, कोई इन्वॉल्वमेंट हमें देखने को मिलता है या फिर नहीं। वैसे देखते हैं क्या होता है। एंड सो वैसे आपका क्या प्रेडिक्शन है एंड आपको क्या लगता है कौन कौन से मैचेस हमें Extreme Rules के अंदर देखने को मिल सकते हैं। सो अपने प्रेडिक्शन मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वेल वैसे आपको ये प्रेडिक्शन कैसी लगी वो मुझे कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताना। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक डिसलाइक शेयर सब्सक्राइब जो भी करना है कर सकते हो। एंड सो हाँ फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन। पर समय की मार है या मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।